दोस्तों, इजराइल और हिज़्बुल्लाह के बीच बढ़ते तनाव के बीच एक चौंकाने वाली खबर सामने आई है। बताया जा रहा है कि हिज़्बुल्लाह ने इजराइल पर अब तक का सबसे बड़ा टारगेटेड हमला किया है, जिससे इजराइल को भारी नुकसान हुआ है। इस हमले के बाद हिज़्बुल्लाह ने चेतावनी देते हुए कहा है, हम तुम्हें सबक सिखाएँगे। आज सुबह तड़के हिज़्बुल्लाह ने कई रॉकेट्स और कॉम्बैट ड्रोन दागे, जिनमें से एक Mishra one drone Israeli air defence system को मात देकर दक्षिण हाइफा के बिन्यामिन रीजन में स्थित इजरायली डिफेंस फोर्सेस के कमांड सेंटर पर जाकर फट गया। इस हमले में इजरायली सेना के सौ से ज्यादा जवान घायल हो गए हैं। इसके बाद घटनास्थल पर 50 से अधिक एंबुलेंस और हवाई मेडिकल चॉपर्स भी तुरंत पहुँच गए। दोस्तों, हालात अब पहले से कहीं ज्यादा गंभीर हो चुके हैं। रूस, चीन और उत्तर कोरिया जैसे ताकतवर देशों की बैकिंग के बाद ईरान ने इजराइल को सीधे सीधे जंग की धमकी दे दी है। इसी के साथ ही हिज़्बुल्लाह ने भी इजराइल पर पूरी ताकत के साथ अपने हमले तेज कर दिए हैं। हिज़्बुल्लाह के पास इस वक्त हजारों की तादाद में अलग अलग तरह के कॉम्बैट ड्रोन मौजूद हैं, जिनका इस्तेमाल करके वो लगातार इजराइल पर हमले कर रहा है। आपको बता दें कि इजराइल का एयर डिफेंस सिस्टम भले ही रॉकेट्स और मिसाइलों को रोकने में सफल हो रहा हो, लेकिन ये छोटे और लो फ्लाइंग ड्रोन को पकड़ने में अक्सर असफल साबित हो रहा है। हालात इतने नाजुक हैं कि इससे पहले भी हिज़्बुल्लाह के कुछ ड्रोन इजराइल के अंदर गहराई तक जाकर सर्विलांस करके वापस लौट चुके हैं, जिससे इजराइल की सुरक्षा व्यवस्था पर बड़ा सवाल उठ खड़ा हुआ है। अब सबसे बड़ी चिंता की बात यह है कि हिज़्बुल्लाह को इस पूरे ऑपरेशन में ईरान और चीन का सीधा समर्थन मिल रहा है। ईरान और चीन दोनों दुनिया के सबसे बड़े ड्रोन निर्माण करने वाले देश हैं और उनके सपोर्ट के दम पर हिज़्बुल्लाह इजराइल पर और भी खतरनाक हमले कर सकता है। इस बात से इजराइल के डिफेंस विशेषज्ञ भी चिंतित हैं, क्योंकि हिज़्बुल्लाह के पास इतनी ताकतवर टेक्नोलॉजी होने के बाद ये लड़ाई लंबी और खतरनाक हो सकती है। इजराइल ने भी हिज़्बुल्लाह के खिलाफ अपने एक्शन को और तेज कर दिया है। इजरायली फोर्सेस ने अब कई बार हिज़्बुल्लाह के ठिकानों पर बड़े हमले किए हैं, लेकिन हिज़्बुल्लाह भी अपनी चालाकी और आधुनिक हथियारों के दम पर हर बार नई रणनीति के साथ जवाब दे रहा है। अब ऐसा लग रहा है कि इजराइल और हिज़्बुल्लाह के बीच ये जंग इतनी आसानी से खत्म नहीं होने वाली है। अब सवाल यह है कि क्या इजराइल इस जंग में हिज़्बुल्लाह को हराने में कामयाब होगा या फिर यह जंग और भड़क कर ईरान तक जा पहुंचेगी। फिलहाल ऐसा लगता है कि इजराइल पहले हिज़्बुल्लाह से निपटने की कोशिश करेगा, लेकिन यह साफ है कि अगर हिज़्बुल्लाह को रोका नहीं गया तो जल्द ही यह लड़ाई और बड़ी हो सकती है। इस पूरे घटनाक्रम पर आपकी क्या राय है? क्या इजराइल और हिज़्बुल्लाह की ये जंग और बढ़ेगी या कोई कूटनीतिक हल निकलेगा? अपने विचार कमेंट में बताएँ।